प्यारे बच्चों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम पर्यावरण अध्ययन के कक्षा चार के पाठ सोलह, सब्जी ले लो सब्जी में सब्जी बेचने वाले के दिनचर्या के बारे में जानेंगे। साथ ही मंडी और बाजार में होने वाले कार्यों पर भी चर्चा करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे भोजन में सब्जियों का कितना महत्व है। भोजन चाहे सुबह, दोपहर या शाम का हो, रोटी, दाल, चावल के साथ कुछ सब्जियाँ तो ज़रूर रहती है, होती है ना। आप अपने घर पर भी देखते होंगे, सप्ताह में दो या तीन बार पिताजी या माँ बाजार से सब्जियाँ खरीद कर लाते हैं। आपके घर के आसपास साप्ताहिक सब्जियों का बाजार लगता होगा। कहीं-कहीं तो रोज़ सब्जियाँ बेचते हुए आप देख पाते हैं। जो लोग सब्जियों का व्यवसाय करते हैं, ये भोर से ही अपने कामों में लग जाते हैं। सुबह जल्दी उठकर बस, ऑटो या लोकल रेलगाड़ी पर सवार होकर मंडी जाते हैं। मंडी से सब्जियाँ खरीदते हैं और फिर घर आते हैं। वहाँ से अपने सब्जियों को छटाई करते हैं और फिर सब्जियाँ लेकर बाजार पहुँचते हैं। देर शाम तक बाजार में इन सब्जियों को बेचते हैं और फिर घर लौट जाते हैं। जो बची हुई सब्जियाँ रह जाती हैं, कोशिश करते हैं कि दूसरे दिन ये सब्जियाँ पहले बिक जाए और फिर इनका जो दिनचर्या है, सुबह फिर जल्दी उठते हैं मंडी जाने के लिए। ये सब्जी बेचने वाले बहुत मेहनती होते हैं। चलिए पाठ में हेमलाल के पिता से मिलते हैं, जो सब्जियाँ बेचने का काम करते हैं और इस काम में घर के सभी सदस्य उनके मदद करते हैं। ये है हेमलाल और हेमलाल के पिताजी सब्जी बेचने का काम करते हैं। उनके इस काम को हेमलाल की माँ, भैया, छोटी बहन और हेमलाल खुद सहायता करते हैं। ये लोग अपना काम सुबह से ही शुरू कर देते हैं और जब ये उठते हैं सुबह और अपना काम करते हैं, बहुत से लोग उस वक्त गहरी नींद में सोए हुए होते हैं। सबसे पहले ये पिछले दिन की बची हुई सब्जियों को बोरियों एवं टोकरियों से बाहर निकालते हैं, क्योंकि मंडी से ताज़ी सब्जियाँ जो लानी होती है। छोटी बहन भी कभी-कभी इस काम में मदद करती है। घर के सभी सदस्य कार्य को निपटाकर आपस में बातचीत कर रहे थे, तभी हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। इसके बाद हेमलाल के पिताजी और भैया चाचू और मोहल्ले के अन्य लोगों के साथ टेंपो में सब्जी लाने मंडी चले गए। पिताजी के मंडी चले जाने के बाद हेमलाल अपनी बहन और माँ के साथ पिछले दिन की बची हुई सब्जियों को बोरियों में रखकर पानी का छिड़काव करते हैं। पानी का छिड़काव क्यों करते हैं? ताकि जो सब्जी है पिछले दिन की वह सूख ना जाए।
सुबह करीब साढ़े छः बजे तक पिताजी मंडी से ताज़ी सब्जियों के टोकरे और बोरे लेकर घर पहुँच जाते हैं। इस समय घर में ऐसा लगता है कि मंडी यहीं पर उठकर आ गई हो। घर में सब तरफ़ सब्ज़ी ही सब्ज़ी, बैगन, आलू, टमाटर, भिंडी, मिर्च, कांदा आदि दिखाई देते हैं। घर पर मिलकर सब्जियों को छांटने का काम होता है। जैसे जो सब्ज़ियाँ कच्ची होती हैं और बेचने के लिए तैयार नहीं होती, उन्हें अलग से रख दिया जाता है। पिताजी को सभी काम निपटा कर जल्दी बाज़ार पहुँचना होता है और पिताजी के चले जाने के बाद हेमलाल स्कूल जाने के लिए तैयार होता है।
स्कूल से आने के बाद थोड़ी देर आराम करके हेमलाल नाश्ता लेकर बाज़ार पहुँचता है और अपने पिताजी की मदद करता है। पिताजी यह कोशिश करते हैं कि पिछले दिन की सब्ज़ियाँ पहले बिक जाए। पिछले दिन की सब्ज़ियाँ जैसे जैसे बिकती जाती है, हेमलाल के भैया बोरियों से ताज़ी सब्ज़ियाँ निकाल कर ठेले पर सजाते जाते हैं। साथ साथ सब्जियों पर पानी के छींटे भी मारते हैं, जिस कारण सब्ज़ियाँ सूखती नहीं हैं, खासकर गर्मी के मौसम में। पिताजी और भैया करीब रात के दस बजे सब्ज़ी बेचकर लौट पाते हैं। तब तक हेमलाल और उसकी छोटी बहन पढ़ाई करके और खाना खाकर सो जाते हैं। घर के अन्य सदस्य ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे सोने जाते हैं और फिर सात घंटे बाद उन्हें फिर उठना है। साढ़े छः बजे से उनकी दिनचर्या फिर से शुरू हो जाती है।
तो बच्चों, अभी हमने इस पाठ में जाना कि सब्ज़ी बेचने वाले की दिनचर्या कैसी होती है। साथ ही यह भी हमने जाना कि कैसे उनके अपने परिवार के लोग इस कार्य में हाथ बटाते हैं। चलिए, अब आपके लिए एक परियोजना कार्य है। आपको अपने आसपास सब्ज़ी बेचने वाले व्यक्ति के पास जाना है और उनसे कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने हैं। जैसे वे कितने बजे काम शुरू करते हैं, सब्ज़ी बेचने में उनकी मदद कौन-कौन करते हैं, वे कौन-कौन सी सब्ज़ियाँ बेचते हैं, उनके ठेले या दुकान पर उनके अलावा कौन-कौन बैठते हैं, वे सब्जियों को ताज़ा रखने के लिए क्या करते हैं, सब्ज़ियाँ अगर सड़ जाती है तो उसका निपटाना निपटारा कैसे करते हैं और इस कार्य में उन्हें किस तरह की समस्या आती है। इसी तरह बच्चों, दूसरा काम आपको करना है आ, कुछ सब्जियाँ जैसे आप ले लो आलू या प्याज या गोभी या मिर्च, उनको नाम को आपको लिखना है। फिर उनके दाम, मतलब वो कैसे केजी मिलता है आपको, किस हिसाब से वो दाम लगाते हैं, वे किस जगह से लाई जाती हैं, एक बार में वे कितनी सब्जियाँ खरीदते हैं और यह सब्जी किन महीनों में ज़्यादा आती है, तो इसका भी रिपोर्ट आपको तैयार करना है। इस प्रकार बच्चों, हमने इस पाठ में सीखा कि सब्जी मंडी और सब्जी बाज़ार में होने वाले कार्य क्या-क्या है और इनसे जो लोग जुड़े हुए हैं उनकी दिनचर्या कैसी होती है। हमने यह भी जाना कि परिवार के लोग अपने पारिवारिक व्यवसाय में कैसे एक दूसरे के कार्यों में सहयोग करते हैं। आप सभी से आशा करती हूँ कि आप एक बार पाठ सोलह सब्जी ले लो सब्जी का रीडिंग जरूर करेंगे और अपनी समझ को और अधिक विकसित करेंगे। धन्यवाद।